नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे RAILWAY GROUP-D 2018 में आए हुए दोस्तों जीके जीएस के क्वेश्चन। दोस्तों PREVIOUS YEAR QUESTION है, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, तो दोस्तों इनकी संभावनाएँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं दोस्तों एग्जाम में आने की। दोस्तों इसका सत्ताईसवां पार्ट है, पहले के पार्ट्स आपने नहीं देखे हैं प्लेलिस्ट में जाए चेक कर लें, वहाँ आपको मिल जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये जो क्वेश्चन हैं, ये वीडियो है जो आपकी Railway के एग्जाम के साथ साथ दोस्तों अन्य परीक्षाएँ Railway के, आप ntpc group d की बात कर ले या फिर दोस्तों आप एसएससी की बात कर ले, हर एक एग्जाम में आपकी हेल्प करेगी। स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम क्यों ना हो जिसमें जीके जीएस क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें आपकी हेल्प जरूर करेगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग पूरे वीडियो में बने रहेंगे और अपनी तैयारी को बेहतर करेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel full preparation adda में। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक होमवर्क क्वेश्चन पूछता हूं दोस्तों। तो प्रीवियस वीडियो का जो होमवर्क क्वेश्चन है उसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर ए था दोस्तों सही। आज का जो क्वेश्चन है वो है कि राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है। दोस्तों ये आपके ऑप्शन है ए चार वर्ष, बी है छः वर्ष, सी है सात वर्ष, दोस्तों डी है दो वर्ष। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हो। वीडियो शुरू करने से निवेदन है दोस्तों कि पूरे वीडियो में बने रहें, क्योंकि दोस्तों Railway के एग्जाम की टेंटेटिव जो एग्जाम डेट है वो आ चुकी है और एसएससी के तो दोस्तों पैटर्न जो भी उनके सिलेबस हैं और जो भी उनकी शेड्यूल है वो दोस्तों वो आ ही गई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से कर ही रहे होंगे और आपकी तैयारी में हमारा वीडियो भी कुछ हेल्पफुल होगा आपकी प्रिपरेशन के लिए। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी यांत्रिक तरंगे हैं। तो दोस्तों आपको बताना है, यांत्रिक तरंगे पहचाननी है आपको। आपके ऑप्शन है दोस्तों ए ध्वनि तरंग, बी है सूक्ष्म तरंगे, सी है रेडियो तरंगे और दोस्तों डी है एक्स किरणें। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में आपका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दोस्तों जो ध्वनि तरंगे हैं वो यांत्रिक तरंगे होती हैं। ठीक है दोस्तों, और ध्वनि तरंगे जो होती हैं अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं और जो अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं वो प्रकाश की होती है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे। अगला है दोस्तों प्रसिद्ध पिंजौर गार्डन कहाँ स्थित है। तो दोस्तों आपके ऑप्शन है ए बेंगलोर, बी है दोस्तों श्रीनगर, सी है दोस्तों दिल्ली और डी है चंडीगढ़। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चंडीगढ़। और दोस्तों ये चंडीगढ़ में जो ये आपका गार्डन है यानी कि पिंजौर गार्डन है, इसको दोस्तों नेक चंद लाल जी द्वारा बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, नेक चंद लाल जी द्वारा। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि सिल्वर क्लोराइड एक डार्क बोतल में संग्रहित किया जाता है, यानी उसको संचित किया जाता है, उसको रखा जाता है, क्या कारण है? आपके ऑप्शन से ए हवा के संपर्क से बचाने के लिए, बी है ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया करने के लिए, सी है सूरज की रोशनी का रंग जोड़ने के लिए, दोस्तों डी है सूरज की रोशनी की प्रतिक्रिया से बचाने के लिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आपको जो सही आंसर है कि सिल्वर क्लोराइड को एक डार्क बोतल में इसलिए संचित किया जाता है कि दोस्तों वो सूरज की रोशनी से प्रतिक्रिया ना कर सके, यानी इसको दोस्तों प्रतिक्रिया करने से बचाने के लिए किया जाता है। और दोस्तों जो सिल्वर क्लोराइड होता है दोस्तों ये चांदी का यौगिक है, ये भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। और सिल्वर क्लोराइड को हॉर्न सिल्वर कहा जाता है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि पूरे वीडियो आप लोग बने रहेंगे और वीडियो आपको अच्छी लगेगी। जब तक आप दोस्तों पूरे वीडियो के क्वेश्चंस नहीं देख सकते तब तक आपको ये पता नहीं चलेगा कि आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कैसे चल रही है और आपकी एग्ज़ाम का जो आपकी तैयारी है उसको आपके लिए कितनी और ज़रूरत करने की ज़रूरत है। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान से बने रहेंगे। और हाँ, अगर आपको टाइम कम लगता है क्वेश्चंस के आंसर्स को लेकर, ऑप्शंस को लेकर, तो दोस्तों वीडियो रोक लें, फिर अपने आंसर को चूज़ करें, फिर आगे बढ़ें। ठीक है, अगला दोस्तों पिच टू मूव मोबिलिटी के क्षेत्र में उभरते स्टार्टअप के लिए एक मेलेबिलिटी पिच प्रतियोगिता डैश के द्वारा शुरू की गई। आपको पहचाना है दोस्तों ये किसने शुरू किया था पिच टू मूव। आपके ऑप्शन है केरल स्टार्टअप मिशन, बी है दोस्तों स्टैंड अप इंडिया, सी है स्टार्टअप इंडिया दोस्तों, डी है नीति आयोग। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आपको जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नीति आयोग। ठीक है, चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। आपका अगला क्वेश्चन यानी कि पांचवा क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बंगाल के पश्चिम बंगाल के सामाजिक कार्य के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों आपको बताना है कि 2018 में पद्मश्री पुरस्कार एक व्यक्ति को मिला है जो पश्चिम बंगाल के हैं, आपको उन्हें पहचानना है। आपके ऑप्शन है ए सी धोगेंद्र, बी है दोस्तों सुबधि देवी और दोस्तों डी सी है जोस मा जाय और दोस्तों डी है श्री सुधांशु विश्वास। दोस्तों इस क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आप अपने पैटर्न को भी समझ सकते हैं कि एग्जाम के पैटर्न कैसे थे उस समय एग्जाम में। दोस्तों इस क्वेश्चन का आपको जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि श्री सुधांशु विश्वास। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि छठा क्वेश्चन है कि अंग्रेजी यात्री विलियम हॉकिंस ने शासनकाल के दौरान भारत दौरा किया, यानी कि किसके शासनकाल में विलियम हॉकिंस ने भारत की यात्रा की। आपके ऑप्शन है दोस्तों ए जहांगीर, बी है अशोक, सी है चंद्रगुप्त, दोस्तों डी है बहादुर शाह। दोस्तों इस क्वेश्चन में जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जहांगीर। दोस्तों जो विलियम हॉकिंस था वो उसने जहांगीर के शासनकाल में भारत का दौरा किया था। दोस्तों आप जानते हैं कि एग्जाम जो Railway के क्वेश्चंस होते हैं वो रिपीटेड होते हैं, मोस्टली एग्जाम के जो क्वेश्चन होते हैं रिपीटेड होते हैं, लेकिन हम उस PREVIOUS YEAR QUESTIONS को या जो कुछ बीते गत वर्षों में जो एग्जाम हुए थे उसके क्वेश्चंस को हम ध्यान से नहीं पढ़ते हैं, यही हमारे लिए बहुत दिक्कत की बात है। दोस्तों 2018 के क्वेश्चन जिस जिसने भी दिए होंगे एग्जाम उनको पता होगा कि पैटर्न जो एग्जाम के हैं उसमें चेंज हुआ है, क्वेश्चंस दोस्तों रिपीट उसमें भी हुए हैं। पहले क्या था कि जीके जे क्वेश्चन 60 तक आते थे, 50 से 60 दोस्तों इसको लिमिट कर दिया गया है, 25-30 में इसको रोक दिया गया। तो दोस्तों लेकिन क्वेश्चन रिपीट हुए थे, ये कोई नहीं कह सकता कि क्वेश्चन रिपीट नहीं हुए हैं PREVIOUS YEAR QUESTION। बस हाँ उसका जो क्वेश्चन का वेटेज था उसके दोस्तों रेशियो को ज़रूर कम किया गया है।
अगला है दोस्तों, थिएटर ओलंपिक एक अंतर्राष्ट्रीय त्यौहार की प्रसिद्ध ग्रीक निर्देशक डैश की एक पहल थी। तो दोस्तों इसका जो आपका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी है इसका सही आंसर, यानी कि थियोडोरोस टेर्जोपोल्स। ठीक है, चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे और हर एक क्वेश्चन को अच्छे से बनाएंगे। ध्वनि का प्रसारण केवल तभी संभव है जब हो, आपको बताना है क्या उसके लिए बहुत ज़रूरी होती है तभी वो हो सकता है। निर्वात, बी है अपवर्तन, सी है परावर्तन, दोस्तों डी है माध्यम। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आपने सही समझ ही लिया होगा कि इसका जो ऑप्शन है वो डी ही सही होगा, क्योंकि दोस्तों ध्वनि जो है निर्वात में, यानी कि जहाँ पे वायु का बिल्कुल भी नहीं होती है उपस्थिति, वहाँ पे नहीं गति कर सकती है। ठीक है, इसके लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पंजाब विधानसभा चुनाव 2017 में निम्नलिखित में से किस दल ने सबसे अधिक सीटें जीती हैं? दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन भी बहुत पूछे गए हैं। कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है कि हाँ ठीक है, किसकी सरकार है वहाँ पे, किस पार्टी की सरकार है, उसको क्वेश्चन को दोस्तों घुमा घुमा के पूछ सकता है कि किसने चुनाव में सबसे ज़्यादा सीटें जीती थी। आपके ऑप्शन है ए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बी है भारतीय जनता पार्टी, सी है आम आदमी पार्टी और दोस्तों डी है शिरोमणि अकाली दल। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। और दोस्तों पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं वो कैप्टन अमरिंदर सिंह जी हैं। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित रक्त के मिश्रण के प्रभाव को सहन कर सकता है? आपको बताना है दोस्तों। आपके ऑप्शन से ए मछली, बी है कबूतर, सी है मेढक और दोस्तों डी है खरगोश। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों मेढक। ठीक है, मेढक है जो आपका ऑक्सीजन युक्त और ऑक्सीजन रहित दोस्तों, इसलिए आप समझ सकते हैं कि ये जल में भी रहता है और बाहर भी रह सकता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि प्राकृतिक वनस्पति जनन किसमें नहीं पाया जाता है? आपके ऑप्शन है दोस्तों ब्रायोफाइल, बी है दोस्तों सरसों, सी है केला और दोस्तों डी है शकरकंद। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो आपका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर दोस्तों ऑप्शन नंबर है आपका सी, यानी कि दोस्तों केला। दोस्तों ऑप्शन नंबर दोस्तों ये आपका है सरसों। ठीक है, गलती होगी दोस्तों, सरसों में नहीं पाया जाता है। ठीक है, तो सरसों सूक्ष्म फल का उदाहरण है जो सिलुआ के अंतर्गत आता है।
ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि सत्याग्रह आश्रम डैश का असली नाम है। आपके ऑप्शन है दोस्तों, ए गांधी आश्रम, बी है अहिंसा आश्रम, सी है दांडी आश्रम और दोस्तों डी है साबरमती आश्रम। दोस्तों इस क्वेश्चन का आपका जो सही आंसर है वो है कि ऑप्शन नंबर डी साबरमती आश्रम को दोस्तों सत्याग्रह आश्रम, ठीक है, के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये जो साबरमती नदी के तट पर अहमदाबाद जिले में साबरमती आश्रम स्थित है और साबरमती आश्रम का जो स्थापना हुआ था वो 1916 ईस्वी में किया गया था। ठीक है, चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि किसी आवेशित निकाय द्वारा किसी अन्य आवेशित निकाय पर लगाए गए, गए बल को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है ए गुरुत्वाकर्षण बल, बी है दोस्तों घर्षण बल, सी है विद्युत स्थैतिक बल और दोस्तों डी है अभिकेंद्रीय बल। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है कि विद्युत स्थैतिक बल कहते हैं उसको किसी निकाय पर लगाए गए। ठीक है दोस्तों, और पदार्थों को परस्पर रगड़ने से उस पर जो आवेश की मात्रा संचित रहती है उसे स्थिर विद्युत कहते हैं। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक आवर्त सारणी में है दोस्तों अब क्या है, तो आपके ऑप्शन है ए सात आवर्त सोलह समूह, बी है दोस्तों सात आवर्त और अट्ठारह समूह, सी है सात आवर्त और सत्रह समूह, दोस्तों डी है सात आवर्त और अट्ठारह समूह। तो दोस्तों आधुनिक आवर्त सारणी में आपके जो ऑप्शन नंबर डी है वो सही हो जाएगा कि सात आवर्त और अट्ठारह समूह है। ठीक है, और जानते हैं तो पहला जो सदस्य है वो हाइड्रोजन है। अगला क्वेश्चन है कि अणु का निर्माण करने वाले परमाणुओं की संख्या को कहा जाता है। दोस्तों आपके ऑप्शन है ए संयोजकता, बी है नॉर्मलता यानी कि साधारण अवस्था, सी है मोरलता यानी कि दोस्तों ग्राम अणुकता और दोस्तों डी है एटोमिसिटी। दोस्तों इस क्वेश्चन का आपका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि एटोमिसिटी। ठीक है दोस्तों, किसी आप जानते हैं कि किसी तत्व या यौगिक का वह छोटे से छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है अणु कहलाता है। ठीक है, चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के। अगला क्वेश्चन है कि परमाणुओं की प्रकृति की व्यवस्था के लिए पदार्थ की विभाजकता के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? आपके ऑप्शन है दोस्तों लवरेज या बी है जे जे थॉम्सन, सी है डेमोक्रेट्स और दोस्तों डी है जॉन डाल्टन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि जॉन डाल्टन। दोस्तों परमाणु संरचना के सिद्धांत को प्रथम यानी कि सबसे प्रथम सर्वप्रथम 1803 ईस्वी में जॉन डाल्टन ने किया था। ठीक है, <coughs> सॉरी दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि परमाणु आकार किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? आपके ऑप्शन है परमाणु द्रव्यमान संख्या, बी है संयोजी इलेक्ट्रॉनों पर, सी है परमाणु त्रिज्या और दोस्तों डी है आणविक भार।
तो दोस्तों जो परमाणु का आकार जो होता है उसकी परमाणु त्रिज्या से लिया जाता है, ठीक है। और परमाणु में दोस्तों द्रव्यमान इकाई कार्बन के एक परमाणु के द्रव्यमान के बारहवें भाग को कहते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन के यानी कि दोस्तों आज का अठारहवां क्वेश्चन है कि संगीत नाटक अकादमी वर्ष डैश में स्थापित किया गया था। आपको बताना है किस वर्ष इसकी स्थापना हुई थी। आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ चौवन, बी है उन्नीस सौ पचपन, सी है उन्नीस सौ तिरपन और दोस्तों डी है उन्नीस सौ अट्ठावन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में संगीत नाटक अकादमी का स्थापना किया गया था। आपका अगला क्वेश्चन है कि दाब का एसआई इकाई है। दोस्तों आपको बताना है कि दाब का एसआई यूनिट क्या है। आपके ऑप्शन है ए न्यूटन, बी है पास्कल, सी है जूल और दोस्तों डी है वाट। तो दोस्तों जो दाब का एसआई मात्रक है वो आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि दोस्तों पास्कल होगा, ठीक है। चलते हैं दोस्तों आज के बीस और अंतिम क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से किस युग्म की इकाइयां समान है। आपको बताना है कि इन दोनों में से किसकी यूनिट्स इक्वल है। आपके ऑप्शन है कार्य और ऊर्जा, बी है बल और कार्य, सी है शक्ति और दाब, तो डी है दाब और बल। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कि कार्य और ऊर्जा का सेम होता है, यानी कि दोस्तों कार्य को माप किए गए बल की दिशा वस्तु के विस्थापन गुणनफल के बराबर होती है, ठीक है। और कार्य एक अदिश राशि है जिसका जो मात्रक है वह जूल होता है, कार्य का भी और ऊर्जा का भी होता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, कंफ्यूज नहीं होंगे, गलत करके नहीं आएंगे दोस्तों, ठीक है। आप लोग ज़रूर बताएंगे कि आपके बीच में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ठीक है दोस्तों। और उम्मीद करता हूं कि आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों में शेयर करेंगे और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे, ठीक है दोस्तों। फिर मिलते हैं ऐसे एजुकेशन वीडियो में, आपके लिए फिर लेकर आता हूँ। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।